अपर कोर के नीचे में पृथ्वी के केंद्र तक, यानी सतह से लगभग 6371 किलोमीटर की जो गहराई है, इसे लोअर कोर कहा गया है। और इस लोअर कोर के क्षेत्र में तापमान लगभग 4500 डिग्री है, जबकि अपर कोर का जो तापमान है यह लगभग 3000 डिग्री तक पाया जाता है। बच्चों, मैंने आपको बताया था कि सतह से धरा केंद्र तक, पृथ्वी के केंद्र तक तापमान निरंतर बढ़ रहा है। सतह के नीचे में तापमान बढ़ने की जो प्रवृत्ति है, जैसा मैंने अभी बताया था कि लगभग 20 से 30 डिग्री तापमान जो है प्रति किलोमीटर की गहराई में बढ़ता है, लेकिन यह स्थिति 40 किलोमीटर तक ही होती है। 100 किलोमीटर में तापमान कितना हो जाता है? 8000 से 12000, यानी चट्टानों की गलनांक अवस्था आ जाती है। इसके बाद तापमान में निरंतर वृद्धि हो रही, लेकिन यह वृद्धि दर कम है। तापमान बढ़ रहा है, लेकिन तापमान बढ़ने की जो दर है यह घटते क्रम में देखी गई है। और केंद्र का तापमान जो है यह 4500 डिग्री सेंटीग्रेड होना चाहिए है। तो इस प्रकार से केंद्र का तापमान सर्वाधिक है, लेकिन फिर भी यहाँ पर जो लोहा या फेरियम के जो तत्व पाए जा रहे हैं, यह सर्वाधिक यहाँ पर लोहा या निकल ये जो है ये सबसे अधिक मात्रा में यहाँ जमा है। इसका घनत्व जो है लगभग 17 तक पाया जाता है। और इसी लौह तत्व की उपस्थिति के कारण पृथ्वी में जो चुंबकीय शक्ति पाई जाती है, पृथ्वी में जो परिदृढ़ता पाई जाती है, स्थिरता, स्थिरता मैंने गति के संबंध में बताया था कि परिक्रमण में सूर्य की जब पृथ्वी चक्कर लगा रही है तो एक निश्चित कक्ष में चक्कर लगा रही है, वहाँ स्थिर है, वह कक्ष उसका स्थिर और वहीं से पृथ्वी घूम रही है। वैसे ही पृथ्वी जो रोटेशन कर रही तो उसकी गति में स्थिरता है, वो 24 घंटे में ही एक पूरा जो परिभ्रमण करती है। तो ये पृथ्वी की स्थिरता इसे हम कहते हैं। पृथ्वी के अंदर पाई जाने वाली कठोरता और इसमें पाए जाने वाला गुरुत्व बल, यह सभी इस केंद्र से प्राप्त होता है। तो इस प्रकार से जो पृथ्वी का जो केंद्रीय भाग है ये अत्यधिक दबाव के कारण ताप भले ही अधिक है, लेकिन अत्यधिक दबाव के कारण यह दुर्बल नहीं है या तरल अवस्था में नहीं है, बल्कि यह कठोर अवस्था में, सॉलिड स्थिति में पाया जाता है। तो इस प्रकार से पृथ्वी का जो आधुनिक मत है, इस मत का अध्ययन हमें बहुत कुछ भूकंप विज्ञान के माध्यम से प्राप्त हुआ है और यह पृथ्वी के आधुनिक स्थिति को, पृथ्वी के अंतरतम की आधुनिक स्थिति को दर्शा। इसके बाद लगभग 2780 किलोमीटर की गहराई में एक और डिसकंटिन्यूटी का अध्ययन किया गया है, जिसको हम डाहम डिसकंटिन्यूटी, डाहम असांतत्यता या भिन्नता तल कहते हैं। ये जो लोअर मेंटल का क्षेत्र है, ये 2900 किलोमीटर की गहराई पर है। 2900 किलोमीटर के कुछ ऊपर का जो क्षेत्र है, यह पूरी तरीके से सॉलिड नहीं है, बल्कि यह सेमी सॉलिड हम इसे कह सकते हैं, या स्लरी की भांति है, एक लद्दी जैसा दलदल होता है ना, उस प्रकार की स्थिति यहाँ पर पाई जाती है। और इस क्षेत्र में जो डिसकंटिन्यूटी है, इसे गुटनबर्ग डिसकंटिन्यूटी कहते हैं। बच्चों, मैंने यहाँ पर कहा गुटनबर्ग डिसकंटिन्यूटी, और इसके पहले मैंने लगभग 100 से 200 किलोमीटर की गहराई में एक चैनल का उल्लेख किया, इसका भी नाम गुटनबर्ग का है। तो दोनों में अंतर है, एक चैनल है और एक जो है यह डिसकंटिन्यूटी या भिन्नता तल यहाँ पर है। तो एक यहाँ पर जो 2900 किलोमीटर की गहराई पर है, इसे हम कहते हैं गुटनबर्ग भिन्नता तल या गुटनबर्ग डिसकंटिन्यूटी इसे कहा गया है। 2900 किलोमीटर की गहराई के बाद जो निचला हिस्सा होता है यह कोर कहलाता है। कोर को भी दो पार्टों में बांटा गया है, अपर कोर और लोअर कोर। जो अपर कोर है, यहाँ पर चट्टानों का जो घनत्व निरंतर बढ़ता चला जा रहा है। कोर के पास जो घनत्व है यह लगभग 12 है, जबकि जो अपर मेंटल है इसका घनत्व 5.5 के लगभग देखा गया था। कोर का घनत्व, अपर कोर का घनत्व जो है यह 12 है और अपर कोर 2900 किलोमीटर से लेकर के इक्यावन सौ पचास किलोमीटर तक की जो दूरी है यह अपर कोर की होती है। अपर कोर के नीचे में पृथ्वी के केंद्र तक यानी सतह से लगभग 6371 किलोमीटर की जो गहराई है इसे लोअर कोर कहा गया है। और इस लोअर कोर के क्षेत्र में तापमान लगभग 4500 डिग्री है, जबकि अपर कोर का जो तापमान है यह लगभग 3000 डिग्री तक पाया जाता है। बच्चों, मैंने आपको बताया था कि सतह से धरा केंद्र तक, पृथ्वी के केंद्र तक तापमान निरंतर बढ़ रहा है। सतह के नीचे में तापमान बढ़ने की जो प्रवृत्ति है, जैसा मैंने अभी बताया था कि लगभग 20 से 30 डिग्री तापमान जो है प्रति किलोमीटर की गहराई में बढ़ता है, लेकिन यह स्थिति 40 किलोमीटर तक ही होती है। 100 किलोमीटर में तापमान कितना हो जाता है? 8000 से 12000, यानी चट्टानों की गलनांक अवस्था आ जाती है। इसके बाद तापमान में निरंतर वृद्धि हो रही, लेकिन यह वृद्धि दर कम है। तापमान बढ़ रहा है लेकिन तापमान बढ़ने की जो दर है यह घटते क्रम में देखी गई है। और केंद्र का तापमान जो है यह 4500 डिग्री सेंटीग्रेड होना चाहिए है। तो इस प्रकार से केंद्र का तापमान सर्वाधिक है, लेकिन फिर भी यहाँ पर जो लोहा या फेरियम के जो तत्व पाए जा रहे हैं यह सर्वाधिक यहाँ पर लोहा या निकल ये जो है ये सबसे अधिक मात्रा में यहाँ जमा है। इसका घनत्व जो है लगभग 17 तक पाया जाता है। और इसी लौह तत्व की उपस्थिति के कारण पृथ्वी में जो चुंबकीय शक्ति पाई जाती है, पृथ्वी में जो परिदृढ़ता पाई जाती है, स्थिरता, स्थिरता मैंने गति के संबंध में बताया था कि परिक्रमण में सूर्य की जब पृथ्वी चक्कर लगा रही है तो एक निश्चित कक्ष में चक्कर लगा रही है, वहाँ स्थिर है, वह कक्ष उसका स्थिर और वहीं से पृथ्वी घूम रही है। वैसे ही पृथ्वी जो रोटेशन कर रही तो उसकी गति में स्थिरता है, वो 24 घंटे में ही एक पूरा जो परिभ्रमण करती है। तो ये पृथ्वी की स्थिरता इसे हम कहते हैं। पृथ्वी के अंदर पाई जाने वाली कठोरता और इसमें पाए जाने वाला गुरुत्व बल, यह सभी इस केंद्र से प्राप्त होता है। तो इस प्रकार से जो पृथ्वी का जो केंद्रीय भाग है ये अत्यधिक दबाव के कारण ताप भले ही अधिक है, लेकिन अत्यधिक दबाव के कारण यह दुर्बल नहीं है या तरल अवस्था में नहीं है, बल्कि यह कठोर अवस्था में, सॉलिड स्थिति में पाया जाता है। तो इस प्रकार से पृथ्वी का जो आधुनिक मत है, इस मत का अध्ययन हमें बहुत कुछ भूकंप विज्ञान के माध्यम से प्राप्त हुआ है और यह पृथ्वी के आधुनिक स्थिति को, पृथ्वी के अंतरतम की आधुनिक स्थिति को दर्शाता है। बच्चों, ज्वालामुखी जैसा मैंने अभी उल्लेखित किया है कि जहाँ पर 1200 डिग्री टेम्परेचर तक तापमान पहुँच रहा है, यानी चट्टानों के गलनांक की अवस्था आ गई है, तो कुछ क्षेत्र ऐसा होगा जहाँ पर चट्टानें पिघली अवस्था में हो सकती है और इस क्षेत्र को मैग्मा भंडार या मैग्मा चेंबर के नाम से संबोधित किया जाता है। यहीं से ज्वालामुखी का उद्गार होता है और ज्वालामुखी के उद्गार के समय जो लावा निकलता है वो बहुत तप्त, ऐसा लग रहा है कि आग पृथ्वी के भीतर से निकल रही है। तो ये जो आग उगलती पृथ्वी का कोई क्षेत्र, कोई केंद्र दिखाई देता है तो उसको हम ज्वालामुख कहते हैं और वहाँ से ज्वाला जो लावा निकल रहा है वो इतना तप्त है कि आग की भांति दिखाई देता है, तो उसे हम ज्वालामुखी कहते हैं। ये ज्वालामुखी से इस बात की सूचना मिलती कि पृथ्वी अंदर से गर्म है। जैसे ही ये लावा बाहर आता है, बाहर के वातावरण के संपर्क में आने के साथ ये लावा धीरे-धीरे ठंडा हो जाता है और उस क्षेत्र में ज्वालामुखी पर्वत या ज्वालामुखी शंकु या ज्वालामुखी पठार या ज्वालामुखी मैदान जैसी आकृति का निर्माण हो जाता है, जो कि नन बाद में चट्टान का एक स्वाभाविक स्वरूप हमको देखने को मिलता है। प्राकृतिक जो कारक हैं, इन कारकों में मैंने ज्वालामुखी का भी उल्लेख किया था। ये ज्वालामुखी क्या है? धरातल के भीतर में जो मैग्मा होता है, यह मैग्मा किसी छिद्र या दरार के सहारे धरातल के बाहर आता है। बाहर आने की जो प्रक्रिया होती है ये कभी विस्फोटक होती है और कभी बहुत धीमी गति से भी यह लावा या ये मैग्मा बाहर आता है। बाहर आने के बाद इसे हम लावा के रूप में जानते हैं।
तो ये जो प्रक्रिया संपन्न होती है इसे हम ज्वालामुखी कहते हैं। तो ज्वालामुखी क्या है? यह गैस, राख, तरल पदार्थ, चट्टानों के छोटे बड़े पिंड, जिसमें छोटे छोटे पिंड होते हैं तो उसको लैपिली कहते हैं, और बड़े बड़े पिंड होते हैं, बड़ी बड़ी चट्टानें निकलती तो उसको बम्ब के नाम से जाना जाता है। ये सभी पदार्थ बाहर निकलते हैं। जब ज्वालामुखी का उद्गार होता है तो सबसे पहले जलवाष्प बाहर आता है। बहुत अधिक मात्रा में जलवाष्प, लगभग 80 से 90 प्रतिशत जलवाष्प का होता है और ये पूरे के पूरे पदार्थ बाहर आते हैं। और इसके साथ ही नाइट्रोजन के यौगिक, सल्फर के यौगिक, क्लोरीन जो होता है या ओजोन, ये कई प्रकार की गैसें बाहर निकलती। प्रारंभ में ये विस्फोट होता है और उसके बाद अन्य जो पदार्थ है ये धीरे-धीरे बाहर निकलते हैं या तेज़ी से बाहर निकलते हैं और इससे धरातल के बाहर में एक पर्वत नुमा आकृति या शंकु रूप में, पहाड़ी के रूप में आकृति बन जाती है, या फिर उस क्षेत्र में एक पठार नुमा आकृति बन जाती है या मैदान बन जाता है। तो यह ज्वालामुखी उद्गार का रिजल्ट, उसकी परिणति होती है। ज्वालामुखी उद्गार में जो लावा होता है यह धरातल के नीचे का एक क्षेत्र होता है। मैंने बताया था बच्चों कि धरातल के नीचे में लगभग 100 किलोमीटर की गहराई पर तापमान निरंतर बढ़ते बढ़ते 8000 से 12000 डिग्री तक पहुंच जाता है, जिसके कारण चट्टानें गलनांक अवस्था में पहुंच जाती है और उसी के कारण ये गली हुई चट्टानें जब धरातल के बाहर निकलती है तो ज्वालामुखी का उद्गार होता है। कितना तापमान है, चट्टानों की स्थिति क्या है, उस पर निर्भर करता है कि उद्गार में ग्रेनाइट चट्टान बनेगी या बेसाल्ट, यह तापमान की स्थिति पर निर्भर करता है। तो इस प्रकार से ज्वालामुखी की जो प्रवृत्ति होती है वह धरातल पर आकृति का विकास करती है और इस प्रकार की जो विभिन्न आकृतियाँ होती है तो इन आकृतियों में पहले तो हम ज्वालामुखी के कुछ प्रकारों को जान लें, कितने प्रकार के ज्वालामुखी होते हैं। तो ज्वालामुखी के उद्गार की जो अवधि होती है उस आधार पर ये ज्वालामुखी तीन प्रकार के होते हैं। एक्टिव या जागृत ज्वालामुखी। जागृत ज्वालामुखी प्रायः निरंतर उद्गार करते रहते हैं।
कुछ विद्वानों का यह मत है कि एक साइकिल के रूप में यह उद्गार चलता रहता है। अधिकतम 11 वर्ष की साइकिल होती है और कभी-कभी ये साइकिल का पीरियड और भी बढ़ जाता है, पर कई ज्वालामुखी ऐसे होते हैं जो निरंतर विस्फोटित होते रहते हैं। इस प्रकार के ज्वालामुखी को जागृत ज्वालामुखी कहते हैं। जागृत ज्वालामुखी के विश्व में 500 से भी ज़्यादा उदाहरण है, 500 से भी अधिक ज्वालामुखी जो है यह जागृत ज्वालामुखी है। इस जागृत ज्वालामुखी में माउंट एटना और लिपारी के पास स्ट्राम्बोली ज्वालामुखी है। ये दोनों ज्वालामुखी जागृत ज्वालामुखी के उदाहरण हैं। बच्चों, आप जानते हैं कि भूमध्य सागर यहाँ पर ज्वालामुखी का निरंतर उद्गार होते रहता है। यहाँ पर कुछ जागृत ज्वालामुखी पाए जाते हैं। मैंने अभी आपको एग्जाम्पल भी दिए हैं। ये जागृत ज्वालामुखी यहाँ पर सतत उद्गारित होते रहते हैं, इसलिए इस क्षेत्र को लाइट हाउस या प्रकाश स्तंभ के नाम से जाना जाता है। इसी प्रकार से जो प्रशांत महासागर के चारों तरफ यहाँ पर भी ज्वालामुखी का सतत उद्गार होते रहता है और इसलिए इस क्षेत्र को अग्निवृत्त या रिंग ऑफ फायर के नाम से जाना जाता है। तो ये जागृत या एक्टिव जो ज्वालामुखी है उसके उदाहरण है। दूसरा जो ज्वालामुखी है इसे हम सुषुप्त ज्वालामुखी कहते हैं। लंबे समय के बाद अचानक कभी उद्गार होता है और फिर लंबे समय तक शांत हो जाता है। तो इस प्रकार के जो ज्वालामुखी है इस, इसमें विसुवियस और क्राकाटोआ इसके एग्जाम्पल को बताता है। तीसरे ऐसे ज्वालामुखी जिसको हम शांत या मृत ज्वालामुखी कहते हैं, जो एक बार कभी उद्गारित हुए थे लेकिन अब वहाँ पर उद्गार की कोई संभावनाएँ नहीं है। लाखों वर्ष हो गए हैं लेकिन अब यहाँ पर कोई उद्गार नहीं हुआ है। तो इस प्रकार के ज्वालामुखी शांत ज्वालामुखी कहलाते हैं। इस प्रकार की ज्वालामुखी में पोपा, कोह सुल्तान, देमवत ज्वालामुखी, ये सभी इसके उदाहरणों को प्रस्तुत करता है। ज्वालामुखी में उद्गार की जो स्थिति बनती है, अर्थात उद्गार जब किसी छोटे छिद्र से होता है तो उसे केंद्रीय उद्गार कहते हैं, सेंट्रल इरप्शन कहा जाता है। इसमें उद्गार बहुत ही विस्फोटक से शांत दोनों ही अवस्था में होते हैं। जबकि कभी-कभी ज्वालामुखी के जो उद्गार है वो लंबी चौड़ी दरार से जब लावा बाहर आता है तो बहुत ही शांत ढंग से ये लावा बाहर निकलने लगता है। ये यदि बेसाल्ट लावा रहता है तो बहुत दूर तक फैल जाता है। तो इस प्रकार के जो उद्गार होते हैं इसे दरारी उद्गार या फिशर वॉल्केनो कहा जाता है। तो ये दो प्रकार के जो उद्गार हैं वो उद्गार के क्षेत्र के आधार पे होता है। लेकिन जो उद्गार की जो प्रवृत्ति होती है और उससे मिलने या बनने वाली जो विकसित होने वाली ज्वालामुखी की स्थलाकृति होती है, उस आधार पर भी ज्वालामुखी को वर्गीकृत किया गया है। इसमें सबसे पहले हम देखेंगे शील्ड ज्वालामुखी। ये शील्ड ज्वालामुखी क्या है? ये बहुत ही विस्तृत ज्वालामुखी है जो कि हवाई द्वीप में इसके उदाहरण देखने को मिलते हैं। बच्चों, यहाँ पर बेसाल्ट जो लावा होता है यह बहुत ही तरल रूप में इसका उद्गार होता है, बहुत धीमी गति से उद्गार होता है और बहुत कम, आ, विस्फोट के साथ उद्गार होता है। इससे एक शंकु का निर्माण होता है। यह वृहत क्षेत्र में फैल जाता है तो इसे शील्ड ज्वालामुखी कहते हैं। दूसरा जो ज्वालामुखी का प्रकार है यह है मिश्रित ज्वालामुखी। मिश्रित ज्वालामुखी में जो लावा की प्रवृत्ति होती है बेसाल्ट की तुलना में कुछ गाढ़ा और अधिक चिपचिपा होता है। अलग-अलग समय में इसके गाढ़ापन या चिपचिपेपन की मात्रा कम ज़्यादा होती रहती है और इस प्रकार के जो विस्फोट होते हैं, केंद्रीय विस्फोट होते हैं और बहुत भीषण विस्फोट होते हैं, भयंकर प्रकार के होते हैं और बड़ी सी गर्जना के बाद पदार्थ बाहर आता है। तो इस प्रकार के ज्वालामुखी को मिश्रित ज्वालामुखी कहते हैं। अगला जो ज्वालामुखी है इसमें ज्वालामुखी क्रेटर या काल्डेरा, क्रेटर या काल्डेरा क्या होता है? जहाँ से ज्वालामुखी का उद्गार हो रहा है तो उद्गार के साथ वह क्षेत्र ऊपर नहीं उठता उद्गार के पश्चात, बल्कि उसका जो मुख है वो अंदर की तरफ दब जाता है और उसके चारों तरफ ऊंची दीवार की भांति खड़ी हो जाती है। और ये जो दीवारें होती है इसके, इसकी आकृति होती है एक तश्तरी, एक बाउल के जैसी आकृति कभी-कभी होती है। बहुत गहरा सा गड्ढा होता है और उसके बीच से ज्वालामुखी के उद्गार की प्रक्रिया संपन्न होती है, जबकि बाहर में एक शंकु या पर्वतनुमा आकृति बन जाती है। तो ये बीच का जो बड़ा सा तश्तरी नुमा गड्ढा होता है, जहाँ से ज्वालामुखी का मुख यहीं पर होता है, तो ये जब थोड़ा बड़ा होता है तो इसे क्रेटर कहते हैं। और ये जब का बहुत बड़ा होता है, कई मीटर, 100 मीटर तक भी इसका विस्तार हो जाता है, तो इसे काल्डेरा के नाम से जाना जाता है। अगली जो आकृति है ये होता है बेसाल्ट का प्रवाह क्षेत्र। जब ज्वालामुखी का तरल लावा बहुत दूर तक फैल जाता है और कभी-कभी इसका प्रवाह सैकड़ों किलोमीटर से हजार किलोमीटर तक वर्ग किलोमीटर का जो क्षेत्र होता है वहाँ पर विस्तृत हो जाता है। इसकी मोटाई सामान्य रूप से 50 मीटर के आसपास भी कभी-कभी हो जाती है। तो ये ज्वालामुखी के पठार का निर्माण यहाँ पर होता है। दक्कन का पठार इसी के उदाहरण को प्रस्तुत करता है। ज्वालामुखी न केवल धरातल पर बल्कि महासागरों में भी विस्फोटित होते रहते हैं और इसके कारण महासागरों में कई लंबे चौड़े कटकों का निर्माण हुआ है। यदि सभी महासागरों के कटकों का आकलन किया जाए तो लगभग सत्तर हजार किलोमीटर से भी अधिक लंबे कटकों का विकास ज्वालामुखी उद्गार के माध्यम से हुआ है। इस कटक का जो मध्यवर्ती भाग है, यहाँ से उद्गार निरंतर होते रहता है। इस प्रकार के जो कटक का बहुत ही सुंदर उदाहरण अटलांटिक महासागर का मध्यवर्ती कटक है। यह मध्यवर्ती कटक पूरे अटलांटिक महासागर में उत्तर से दक्षिण तक लगभग इस आकार में फैला हुआ है। यह कटक ज्वालामुखी उद्गार से निर्मित कटक या जैसे हम धरातल पर जिसे पर्वत कहते हैं, ऐसे ही पर्वतनुमा आकृति महासागर के भीतर बन गई है। तो ये ज्वालामुखी की कुछ उनकी विस्फोट के आधार पर जो विकसित आकृति है उसके आधार पर मैंने कुछ आकृतियों का उल्लेख किया है। बच्चों, जहाँ ज्वालामुखी धरातल के ऊपर में विस्फोट करके आकृति का निर्माण करता है, वही ज्वालामुखी का कुछ मैग्मा कभी-कभी धरातल के भीतर में प्रवाहित होते होते भीतर में ही सतह के नीचे भी जमने लगता है। और इस प्रकार से जब सतह के नीचे में ये आकृतियाँ, ये मैग्मा के जमने से कुछ आकृतियों का विकास हो जाता है, तो इस प्रकार की जो आकृति होती है इसे ज्वालामुखी की अंतर्वेधी आकृति कहते हैं। अंतर्वेधी जो आकृति होती है इन्हें हम दूसरे शब्दों में पातालीय शैल, धरातल के भीतर की शैल या चट्टानें भी कहते हैं। ये आकृतियों भी कई प्रकार की होती है। इसमें सबसे पहले है बैथोलिथ। ये बैथोलिथ क्या है? भूपर्पटी की गहराई में जब मैग्मा पिंड बहुत विस्तृत होता है और इसका आकार लगभग गुंबदाकार हो जाता है, बहुत विकसित या विस्तृत गुंबद हम इसको कह सकते हैं, यह धरातल के भीतर में जम जाता है। लेकिन धरातल के ऊपर में अनाच्छादन, अनाच्छादन मतलब अपक्षय और अपरदन का मिला जुला रूप, तो इस अनाच्छादन की प्रक्रिया के द्वारा कई बार इसका ऊपरी भाग अपरदित हो जाता है, अपक्षय के कारण कुछ ऊपरी पदार्थ हट जाते हैं और इसके हटने से जो नीचे के गुंबद है वह कभी-कभी धरातल के ऊपर में प्रकट होने लगते हैं। इस प्रकार के गुंबद में ग्रेनाइट चट्टानों की प्रमुखता होती है। ये गुंबद काफ़ी अधिक गहराई से बनते हैं। इस प्रकार के गुंबदों के जो उदाहरण हैं, भारत में रांची का पठार या सिंहभूमि या बुंदेलखंड के जो क्षेत्र है, ये कुछ इसी प्रकार के गुंबदीय संरचना की झांकी को प्रस्तुत करता है। दूसरी जो आकृति है ये है लैकोलिथ। लैकोलिथ में जब धरातल के भीतर में कुछ परतदार चट्टानें होती हैं और परतदार चट्टानों की कुछ परतें यदि ऊपर की ओर उठ जाती है, एक दो परत ऊपर की ओर उठ जाती है, तो इसके ऊपर उठने से बीच का जो भाग खाली हो जाता है, यहाँ पर भी इसी ऊपर उठने से इसकी संरचना लगभग गुंबदाकार हो जाती है। तो ऐसे गुंबदी आकृति में बीच के भाग में यहाँ पर जो मैग्मा होता है यह जम जाता है और इसके जमने से ये भाग पूरी तरीके से गुंबदीय स्वरूप में दिखाई देने लगता है। तो इस आकृति को हम लैकोलिथ के नाम से जानते हैं। इसका जो एग्जाम्पल है, संयुक्त राज्य अमेरिका में जो उटा का क्षेत्र जो है उसका हेनरी पर्वत इसी प्रकार के लैकोलिथ के उदाहरण को प्रस्तुत करता है। तीसरी जो आकृति है ये है लैपोलिथ। लैपोलिथ क्या है? जैसे मैंने अभी बताया कि परतदार चट्टानों में कुछ लहरनुमा आकृति, परतदार चट्टाना का कोई भाग ऊपर उठ जाता है, तो जब कोई भूभाग ऊपर उठ जाता है तो दूसरा भाग नीचे की ओर धंसा सा दिखाई देता है। इस जो नीचे धंसे हुए भाग में जिसे हम उस चट्टान का आकार कैसा होता है, तश्तरी नुमा या बेसिन नुमा हो जाता है। और इस क्षेत्र में जब मैग्मा जमा हो जाता है तो इसके जमाव से यह बेसिन भर जाती है। तो इस प्रकार की जो आकृति होती है यह आकृति लैपोलिथ कहलाती है। ट्रांसवाल के क्षेत्र में लगभग 480 किलोमीटर लंबा ऐसा ही लैकोलिथ बना हुआ है। अगली जो आकृति है ये है फैकोलिथ। फैकोलिथ क्या है? जब मोड़दार पर्वत यानी वलित पर्वत, वलन में हमने दो प्रमुख आकृतियां यहाँ पर होती है, हमने इसको पढ़ा नहीं तो आगे पढ़ेंगे बच्चों। और ये जो आकृति कहलाती है अपनति ऊपर उठा भाग और नीचे धंसा भाग अभिनति कहलाता है। इस अपनति और अभिनति के क्षेत्र में जब लावा का जमाव क्रमशः हो जाता है तो ये जो आकृति है ये फैकोलिथ कहलाती है। इसी प्रकार से दो और प्रमुख आकृति है, एक कहलाती है सिल।
सिल क्या है? जब चट्टानों की जोड़ों पे या चट्टानों के तहों के बीच में यदि जगह खाली रहती है तो इस क्षेत्र में लावा का जमाव हो जाता है और ये जो जमा हुआ लावा है यह इस क्षेत्र में चपटा होता है तो सिल की आकृति का निर्माण करता है। ये जो सिल है भारत के कोयला क्षेत्र, जिसमें रानीगंज और झरिया का जो क्षेत्र है, यहाँ पर कोयले की परत के ऊपर में ऐसे सिल की आकृति देखने को मिलती है। इसी प्रकार के इंग्लैंड में जो बिन का क्षेत्र है, यह एक विस्तृत सिल है जिसमें 100 मीटर मोटी एक परत जमा हो गई है जो कि 80 किलोमीटर के क्षेत्र में फैल गई है। तो यह आकृति सिल कहलाती है। अगली जो आकृति है इसे हम कहते हैं डाइक। डाइक क्या है? जब चट्टानों के बीच में जो गैप होता है, यहाँ पर खड़ी प्रकार में चट्टानों की भांति मैग्मा का जमाव खड़ा खड़ा हो जाता है पृथ्वी के भीतर में, तो इसे हम डाइक के नाम से जाने जाते हैं। ये दो चट्टानों के बीच में खड़ी आकृति दीवार की भांति दिखाई देती है और ये सभी ग्रेनाइट चट्टानों का उदाहरण है। डाइक के कई एग्जाम्पल भारत में देखने को मिलते हैं, जैसे झांसी के पास, छतरपुर के क्षेत्र में, खजुराहो के चारों तरफ जो ऊंची पहाड़ियां हैं, ये खड़ी-खड़ी ग्रेनाइट की पहाड़ियां हैं जो कि डाइक का ही एग्जाम्पल प्रस्तुत करती है। इसी प्रकार से सिंहभूमि का क्षेत्र है, यहाँ पर डोलोराइट प्रकार की डाइक देखने को मिलती है। कभी-कभी डाइक का जो आकार होता है यह वृत्ताकार या छल्ले के समान दिखाई देता है। इस प्रकार की जो डाइक है, ये क्षेत्र जो है वो तालिया के पठार में ऐसे छल्ले नुमा डाइक की आकृति भी देखने को मिलती है। तो बच्चों, ये जो प्रमुख छह आकृतियाँ थी, ये ज्वालामुखी से निर्मित अंतर्वेधी आकृति या अंतर धरातल के अंदर में बनने वाली स्थलाकृतियाँ हैं।
है बैथोलिथ। ये बैथोलिथ क्या है? भूपर्पटी की गहराई में जब मैग्मा पिंड बहुत विस्तृत होता है और इसका आकार लगभग गुंबदाकार हो जाता है, बहुत विकसित या विस्तृत गुंबद हम इसको कह सकते हैं, यह धरातल के भीतर में जम जाता है। लेकिन धरातल के ऊपर में अनाच्छादन, अनाच्छादन मतलब अपक्षय और अपरदन का मिला जुला रूप। तो इस अनाच्छादन की प्रक्रिया के द्वारा कई बार इसका ऊपरी भाग अपर्दित हो जाता है, अपक्षय के कारण कुछ ऊपरी पदार्थ हट जाते हैं और इसके हटने से जो नीचे के गुंबद है वह कभी-कभी धरातल के ऊपर में प्रकट होने लगते हैं। इस प्रकार के गुंबद में ग्रेनाइट चट्टानों की प्रमुखता होती है। ये गुंबद काफ़ी अधिक गहराई से बनते हैं। इस प्रकार के गुंबदों के जो उदाहरण हैं, भारत में रांची का पठार या सिंहभूमि या बुंदेलखंड के जो क्षेत्र है, ये कुछ इसी प्रकार के गुंबदीय संरचना की झांकी को प्रस्तुत करता है। दूसरी जो आकृति है ये है लैकोलिथ। लैकोलिथ में जब धरातल के भीतर में कुछ परतदार चट्टानें होती हैं और परतदार चट्टानों की कुछ परतें यदि ऊपर की ओर उठ जाती है, एक दो परत ऊपर की ओर उठ जाती है, तो इसके ऊपर उठने से बीच का जो भाग खाली हो जाता है, यहाँ पर भी इसी ऊपर उठने से इसकी संरचना लगभग गुंबदाकार हो जाती है। तो ऐसे गुंबदीय आकृति में बीच के भाग में यहाँ पर जो मैग्मा होता है यह जम जाता है और इसके जमने से ये भाग पूरी तरीके से गुंबदीय स्वरूप में दिखाई देने लगता है। तो इस आकृति को हम लैकोलिथ के नाम से जानते हैं। इसका जो एग्जाम्पल है, संयुक्त राज्य अमेरिका में जो उटा का क्षेत्र जो है उसका हेनरी पर्वत इसी प्रकार के लैकोलिथ के उदाहरण को प्रस्तुत करता है।
तीसरी जो आकृति है ये है लैपोलिथ। लैपोलिथ क्या है? जैसे मैंने अभी बताया कि परतदार चट्टानों में कुछ लहरनुमा आकृति, परतदार चट्टाना का कोई भाग ऊपर उठ जाता है, तो जब कोई भूभाग ऊपर उठ जाता है तो दूसरा भाग नीचे की ओर धंसा सा दिखाई देता है। इस जो नीचे धंसे हुए भाग में जिसे हम उस चट्टान का आकार कैसा होता है, तश्तरी नुमा या बेसिन नुमा हो जाता है। और इस क्षेत्र में जब मैग्मा जमा हो जाता है तो इसके जमाव से यह बेसिन भर जाती है। तो इस प्रकार की जो आकृति होती है यह आकृति लैपोलिथ कहलाती है। ट्रांसवाल के क्षेत्र में लगभग 480 किलोमीटर लंबा ऐसा ही लैकोलिथ बना हुआ है। अगली जो आकृति है ये है फैकोलिथ। फैकोलिथ क्या है? जब मोड़दार पर्वत यानी वलित पर्वत, वलन में हमने दो प्रमुख आकृतियां यहाँ पर होती है, हमने इसको पढ़ा नहीं तो आगे पढ़ेंगे बच्चों। और ये जो आकृति कहलाती है अपनति ऊपर उठा भाग और नीचे धंसा भाग अभिनति कहलाता है। इस अपनति और अभिनति के क्षेत्र में जब लावा का जमाव क्रमशः हो जाता है तो ये जो आकृति है ये फैकोलिथ कहलाती है। इसी प्रकार से दो और प्रमुख आकृति है, एक कहलाती है सिल। सिल क्या है? जब चट्टानों की जोड़ों पे या चट्टानों के तहों के बीच में यदि जगह खाली रहती है तो इस क्षेत्र में लावा का जमाव हो जाता है और ये जो जमा हुआ लावा है यह इस क्षेत्र में चपटा होता है तो सिल की आकृति का निर्माण करता है। ये जो सिल है भारत के कोयला क्षेत्र जिसमें रानीगंज और झरिया का जो क्षेत्र है यहाँ पर कोयले की परत के ऊपर में ऐसे सिल की आकृति देखने को मिलती है। इसी प्रकार के इंग्लैंड में जो बिन का क्षेत्र है यह एक विस्तृत सिल है जिसमें 100 मीटर मोटी एक परत जमा हो गई है जो कि 80 किलोमीटर के क्षेत्र में फैल गई है। तो यह आकृति सिल कहलाती है।
अगली जो आकृति है, इसे हम कहते हैं डाइक। डाइक क्या है? जब चट्टानों के बीच में जो गैप होता है, यहाँ पर खड़ी प्रकार में चट्टानों की भांति मैग्मा का जमाव खड़ा खड़ा हो जाता है पृथ्वी के भीतर में, तो इसे हम डाइक के नाम से जाने जाते हैं। ये दो चट्टानों के बीच में खड़ी आकृति दीवार की भांति दिखाई देती है और ये सभी ग्रेनाइट चट्टानों का उदाहरण है। डाइक के कई एग्जाम्पल भारत में देखने को मिलते हैं, जैसे झांसी के पास, छतरपुर के क्षेत्र में, खजुराहो के चारों तरफ जो ऊंची पहाड़ियां हैं, ये खड़ी-खड़ी ग्रेनाइट की पहाड़ियां हैं जो कि डाइक का ही एग्जाम्पल प्रस्तुत करती है। इसी प्रकार से सिंहभूमि का क्षेत्र है, यहाँ पर डोलोराइट प्रकार की डाइक देखने को मिलती है। कभी-कभी डाइक का जो आकार होता है यह वृत्ताकार या छल्ले के समान दिखाई देता है। इस प्रकार की जो डाइक है, ये क्षेत्र जो है वो तालिया के पठार में ऐसे छल्ले नुमा डाइक की आकृति भी देखने को मिलती है। तो बच्चों, ये जो प्रमुख छह आकृतियाँ थी, ये ज्वालामुखी से निर्मित अंतर्वेधी आकृति या अंतर धरातल के अंदर में बनने वाली स्थलाकृतियाँ हैं।